Hello friends, welcome to YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ Civil Engineer Interview Questions के बारे में, जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं, चाहे फ्रेशर हैं या आपके पास एक्सपीरियंस है, तो कुछ बेसिक जो क्वेश्चन होते हैं जो कि पूछे जाते हैं अक्सर इंटरव्यू में। तो आज की जो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है यकीनन आपके लिए, ठीक है। तो वीडियो को टिल लास्ट देखिए। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आप प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को Subscribe, Bell Icon को Press जरूर कीजिए ताकि मैं जब भी चैनल पर वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है भाई दोस्तों। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारा वो है जो Binding Wire होता है, ठीक है। तो Binding Wire जो है हमारे साइट पे बहुत ज़्यादा यूज होता है, तो इसके बारे में हमें जो है बेसिक सी जो नॉलेज होती है, जो पूछी जाती चीज़ें इंटरव्यू में, तो वो हमें पता होना चाहिए। एक तो जो है Binding Wire जो होता है, इसका जो टेक्निकल नाम जो है ये पूछ लिया जाता है, ठीक है। अगर आप as a civil site engineer जो है इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, ठीक है, तो आप टेक्निकल चीज़ें जो है, देखो एक तो जो होते हैं लोकल नाम, ठीक है, और अगर आप साइट इंजीनियर जा रहे हैं तो फिर आपको टेक्निकल नेम जो है पता होना चाहिए, ठीक है। तो जो Binding Wire है ये एक लोकल वर्ड है, ठीक है। जो मार्केट वगैरह में आप जाते हैं तो आप बोलोगे Annealed Wire, तो उसके हिसाब से तो कोई समझ नहीं पाएगा, ठीक है, जो कि इसका जो टेक्निकल नाम है, ठीक है। तो आपको क्या है, इसका टेक्निकल नाम भी पता होना जो बहुत बहुत ज़रूरी है। तो टेक्निकल नेम जो होता है इसका Binding Wire का, वो होता है आपका Annealed Wire, ठीक है। तो बाकी आप मार्केट में जो है ये Binding Wire के हिसाब से आपको मिलता है, तो इसलिए कि हम ज़्यादा Binding Wire ही बोलते हैं, बट इसका जो टेक्निकल नाम है ये जो है Annealed Wire है, और ये जो है इंटरव्यू में पूछा जाता है, ठीक है। और जो दूसरा जो क्वेश्चन दोस्तों वो है कि आपका जो मतलब कि आपका जो एक जो एक टन जो आपका जो स्टील होता है, मतलब कि एक हज़ार किलो जो आपका स्टील होता है, उसके हिसाब से आपका कितने केजी जो है Binding Wire जो है उसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इसका जो है कोई भी एग्जैक्ट आंसर नहीं है दोस्तों। इसका एग्जैक्ट आंसर इसलिए नहीं है, आप सपोज कीजिए खुद, क्योंकि दोस्तों सपोज कीजिए कि आपकी कोई स्लैब कास्टिंग हो रही है, उस स्लैब में जो है आपका जो सरिया लगता है वो आठ आपका आठ एम एम या दस एम एम लगता है, ठीक है। तो एक हज़ार के जी में जो आठ एम एम का जो दस एम एम का जो सरिया होगा उसकी जो क्वांटिटी आएगी वो बहुत ज़्यादा आएगी, ठीक है। उसके हिसाब से अगर सरिये की जो क्वांटिटी ज़्यादा आएगी तो उसमें क्या Binding Wire भी आपका ज़्यादा लगेगा, ठीक है। और सपोज कीजिए आपका जो कॉलम है, कॉलम में कोई बड़ी आपका जो हैवी स्ट्रक्चर है उसमें आपका पच्चीस का बत्तीस का अगर सरिया लग रहा है, तो उसी क्वांटिटी में क्या आप देखिए क्या उतने आपका जो क्वांटिटी में आपका सरिया अलग आ सकता है? नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप ये चीज़ आपको मैं बता दूं तो आपका होता है क्या है कि कभी भी आपका जो है Binding Wire का जो है अगर आपसे इंटरव्यू पूछा जाए तो आपने क्या है इंटरव्यू को जो है घुमाना नहीं है, ठीक है। आपने सिंपली बोलना है कि सर इसका कोई भी एग्जैक्ट आंसर नहीं है, ठीक है। क्योंकि आप सपोज वही आप एग्जांपल यही देना है कि भी आप एक स्लैब की कास्टिंग करें, उसमें आपका आठ एम एम का दस एम एम का लगता है सरिया, ठीक है। उसमें जो Binding Wire लगेगा उसमें ज़्यादा लगेगा। और सेम इसी केस में अगर आप मान लो कोई हाई राइज स्ट्रक्चर या कोई हैवी स्ट्रक्चर लोड करें तो उसमें जो आपका पच्चीस का बत्तीस का लगेगा तो वो उतने जो क्वांटिटी में आपका सरिया नहीं आ सकता। मान लीजिए आपका एक हज़ार के जी में आपका आठ एम का दस एम का सरिया ज़्यादा क्वांटिटी में आएगा और बत्तीस का जो है आपका बहुत कम क्वांटिटी में आएगा, तो दोनों में बराबर नहीं लग सकता ना Binding Wire आपका, ठीक है। तो रीजन एक ये भी देना है, but as per thumb rule के हिसाब से हम जो लेते हैं, ठीक है, एज पर थंब रूल के हिसाब से आठ से दस के जी जो है, आठ से दस के जी हम टेन के जी हम जो है लेके चलते हैं थंब रूल के हिसाब से, ठीक है। बट आपने साथ में ये भी बोलना दोस्तों कि भाई इसका जो है एग्जैक्ट आंसर नहीं होता है, बट फिर भी हम जो है एज पर थंब रूल के हिसाब से आठ से दस के जी हम लेके चलते हैं, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका वो है आपका कि आपकी जो स्टील बार होती है, ठीक है, स्टील बार का जो डायरेक्शन होता है स्लैब में, उसके रिगार्डिंग में आपसे पूछा जाता है कि भी आप बताइए जो आपकी जो मेन बार होती है, आपकी जो मेन बार होती है, ठीक है, वो मेन बार जो है आपके किस जॉब का स्पैन होता है, एक लॉन्गर स्पैन होता है, एक शॉर्टर स्पैन में वो किस तरफ दी जाती है। तो आपने सिंपली बोलना है कि आपका जहाँ पे भी शॉर्टर स्पैन होगा उस तरफ जो होगी, मतलब उसमें जो है आपकी जो है मेन बार आपकी दी जाती है, ठीक है। जो शॉर्टर स्पैन जिस साइड में दो होते हैं, एक लॉन्गर स्पैन एक shorter span, shorter span side में जो है हमेशा जो है आपकी मेन बार रहेगी, ठीक है, नीचे मेन बार रहेगी और उसके ऊपर जो डिस्ट्रीब्यूशन बार आएगी, और जो डिस्ट्रीब्यूशन बार जो आपकी रहती है वो रहेगी आपकी लॉन्ग साइड में, ठीक है, जिस तरफ आपका लॉन्ग स्पैन है वहाँ पे आपकी जो है डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन बार रहेगी और हमेशा जो है मेन बार के ऊपर रहती है, ठीक है। ये चीज़ आपने जो है याद रखनी है और इंटरव्यू में अगर आपसे पूछा जाए तो ये चीज़ आपने बतानी है सिंपली, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है आपका कि जो minimum dia of bar use for slab, ठीक है। वैसे तो जो है मिनिमम बार जो आपका रहता है स्लैब के हिसाब से वो आठ एम एम है, ठीक है। कहीं कहीं देखो अपनी मर्जी के हिसाब से तो आप चाहे कुछ भी दे लो, आप चाहे छः का भी दे लो, ठीक है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। बट जो as per I S code जो बोलता है और आपकी जो स्लैब रहेगी उसमें आपने जो है आठ एम एम से कम जो है सरिया यूज नहीं करना है, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। और जो नेक्स्ट आपका है कि भाई minimum dia for bar use for column, जो कॉलम आपका रहेगा उसमें आपने जो है बारह एम का जो सरिया रहता है उससे कम आपको यूज नहीं करना है, ठीक है। ये चीज़ आपने बहुत ज़्यादा याद रखनी है क्योंकि इंटरव्यू में अक्सर ये चीज़ें पूछी जाती है कि भी आपका जो स्लैब हो गई, कॉलम हो गया, बीम हो गया, ये चीज़ें अक्सर पूछी जाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। और वैसे भी आपको टेक्निकल जो अगर आप इस लाइन से हैं, अगर आप कंस्ट्रक्शन लाइन से जुड़े हुए तो आपको इन चीज़ों की नॉलेज जो है होनी बहुत बहुत ज़रूरी है कि भी किस चीज़ का टेक्निकल नाम क्या है और उसकी जो क्वांटिटी वगैरह, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एज पर थंब रूल के हिसाब से जो है आठ से दस के जी जो है नॉर्मली हम यूज़ करते हैं, लगता है हमारा, बट इसका कोई फिक्स नहीं है। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि इसका कोई फिक्स नहीं है, ठीक है, ये कम बत्ती हो सकता है, बट थंब रूल के हिसाब से हम आठ से दस के जी लेके चलते हैं, ठीक है। और जैसे ये आपका एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, जो टेक्निकल नाम हो गया आपका Binding Wire का, उसको Annealed Wire बोलते हैं, Annealed Wire, ठीक है। और जो ये था आपका मैट्रिक टन का इसका स्टील का सरिया का जो लगता है उसका भी आपने मैंने आपको बता दिया कि आठ से दस के जी जो है नॉर्मली हमारा जो है हम लेके चलते हैं एज पर थंब रूल के हिसाब से, ठीक है। और नेक्स्ट जो है आपका वो हो गया आपका कि भाई आपका जो स्टील बार होता है, जो स्टील बार की जो डायरेक्शन होती है स्लैब में, वो आपका जैसे मेन बार होता है वो किस तरफ दिया जाता है। जो मेन बार आपका जो होता है वो हमेशा जो शॉर्टर स्पैन जो होता है स्लैब का, ठीक है, उस तरफ जो होता है वो मेन बार दिया जाता है, ठीक है। और जो आपका लॉन्गर स्पैन जो होता है स्लैब में उस साइड हमेशा जो है वो आपका जो है डिस्ट्रीब्यूशन बार दिया जाता है। और मेन बार जो है वो, वो दोस्तों हमेशा मतलब नीचे की तरफ दिया जाता है और जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है वो हमेशा अपर साइड दिया, दिया जाता है। ये चीज़ आपने जो है याद रखनी है जब भी आप इंटरव्यू ले जाएँ, ठीक है। और नेक्स्ट जो है आपका minimum dia of bar use for slab, तो जो, जो मिनिमम डाया जो हम यूज करते हैं स्लैब के लिए वो है आपका आठ एम एम, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। मतलब करने को तो अपना अपनी मर्जी से आप कुछ भी कर लो, बट जो है as per I S code जो बोलता है वो आपका आठ एम एम से कम नहीं होना चाहिए आपका स्लैब का जो डाया है स्टील बार। और लास्ट जो है आपका minimum dia of bar use for column, ठीक है, जो कॉलम आपका रहेगा उसमें आपका जो है बारह एम एम की जो बार है जो है मिनिमम आपको रखनी है, इससे कम आपने यूज नहीं करनी है एज पर I S code. ये I S code बोलता है, मैं नहीं बोल रहा, I S code बोलता है, ठीक है, कि भैया इससे कम आपको यूज नहीं करनी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे दोस्तों जो कि अक्सर जो है इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ भी, अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ अपने चैनल पे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और thanks for watching, धन्यवाद।